हेलो फ्रेंट्स जागरुतिस वेज़पुड में आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे उत्तपा पीजा तो आए फ्रेंट्स देखते हैं उत्तपा पीजा बनाने के लिए हमें क्या क्या सामगरी चाहिए यहां पे हमने लिया है इतली डोशा बेटर लंबा और बारिक हम यहां पे हमने टमाटर का सोस लिया है ग्रीन और रेड केप्सिकम लिये है ब्लेक ओलिव्स और जेले पिनोस तो आए फ्रेंट्स बनाना शुरू करते हैं अल्रेडी हमने गेस पर तवा रख दिया है और तवा जो है हमारा हीट हो चुका है ओलिव ओल्स लिया है हमने अभी हम इसके उपर थोड़ा सा ओल डालेंगे और उससे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे अभी हम इसके उपर इटली जो सा बेटर जो है वो फैला लेंगे बेटर में हमने नमक वगेरे सब डाल के रखा है देखो अच्छे से फैला लेंगे ठीक रखना है अमें पतला नहीं करना है थोड़ा सा पकने के बाद हम इसके उपर टमाटर का सोस जो है वो फैला लेंगे आपके पास अगर पिज़ा सोस अवेलेबल है आप पिज़ा सोस फैला लेंगे अच्छी तरह से फैला लेंगे अभी हम इसके उपर जो है और इगानों नहें करना है तो अच्छी तरह से फैला लेंगे अभी हम वो डाल देंगे, अच्छी तरह से मसल के डालेंगे, अभी हमने बारिक चोप करके रखा है प्यार्ज, वो डाल देंगे, पूरे बेज पर हम फेला लेंगे, अच्छे से, येले पीनों जो है वो फेला लेंगे, अभी हम दोनों कलर के केप्सिकम डाल देंगे, और लिप्स डाल देंगे, आप अपने इच्छा के अनुसर कोई भी टोपिंग इस पर कर सकते हैं, तो अभी इससे अच्छे से पकने देंगे, थोड़ा पकने के बाद हम इसको थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे, ताकि मसाले जो हैं हमारे अलग ना हो जाएं, तो देखो यह पक चुका है हमारा अच्छी तरह से, अभी हम इसके उपर पीजा हब्स जो है, स्विंकल कल देखे, अभी हम चीज जो है फेला लेंगे अच्छी तरह से, चीज की मातरा जो है आप अपने अनुसर घटा बढ़ा सकते हैं, पुरे बेज पर इस तरह से अच्छे से फेला लेंगे थोड़ा सा ओलीवल साइड में हम डालेंगे एकदम थोड़ा सा साइड सम देख लेंगे अच्छी तरह से हुआ है कि नहीं, आप जितना क्रिस्पी करना चाहो उतना आप रखे, थोड़ी देर एक से दो मिनट तक ढख कर रखेंगे ताकि चीज हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाए, तो देखो यह हमारा जो है उत्तपा पीजा बिल्कुल रेडी है, इसको हम डीश में निकाल लेंगे, अभी हम इसको पीजा कटर से कट कर लेंगे और इससे गरम गरम ही सर्विंग डीश में सव करेंगे, उपर से हम थोड़ा सा सोस डाल देंगे, यह बिल्कुल ओप्सनल है, आप जितना चाहे उत्ना सोस उपर से डाले, ना डाले, तो फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी है, उत्तपा पीजा, तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, प्लीज लाइक, सेर और सब सब्सक्राइब करना ना बुले, मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तेंक यू